Hello everyone, welcome back to my channel. तो कैसे हैं आप सब? उम्मीद है सब ठीक ठाक होंगे। आज की इस वीडियो में बताने वाली हूँ ये neck design. अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे, अगर आपको ये neck design पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और अपने फ्रेंड्स और फैमिली के ज़रूर शेयर कीजिएगा जिनको स्टिचिंग और कटिंग पसंद है। और तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। तो उससे पहले ज़रा देख लें आप इसको किस तरह से ये बना हुआ है। इसमें मैंने लेस लगाया है और इस तरह से इसका डिज़ाइन पूरा कंप्लीट करा है। और ये जो स्लीव्स में जो पट्टी लगी हुई है इस कपड़े के साथ आया हुआ था। तो इस तरह से मैंने इसकी पूरी स्टिचिंग कंप्लीट कर ली है। और इससे पहले जो है इसकी कटिंग की वीडियो मैं ऑलरेडी डाल चुकी हूँ, अगर आपने नहीं देखा है तो देख लीजिएगा। तो जैसा कि हमेशा हम गले की चौड़ाई का जो निशान लगाते हैं तो यहाँ पे मैं तीन इंच का निशान लगाऊंगी। सबसे पहले हम तीन इंच का निशान लगा लेंगे और उसके बाद गले की गहराई जितनी आपको चाहिए अपने हिसाब से आप लगाएं। तो मैं यहाँ पे साढ़े छः इंच ले रही हूँ अपने हिसाब से जितना मुझे चाहिए। साढ़े छः इंच पे निशान लगा लेने के बाद इसको हम मिला लेंगे इस तरह से स्केल की हेल्प से। और अब हम इसकी टोटल लंबाई देखेंगे, हमें कितनी चाहिए नेक की लेंथ। अगर मैं यहाँ से देखूँ नेक का जो ये वाला पार्ट है यहाँ से, तो सा, सात इंच में नीचे गहरा ले रही हूँ। और अगर ऊपर से देखा जाए तो मैं टोटल जो है तेरह इंच पे निशान लगाऊंगी। आप अपने अकॉर्डिंग कमियाँ ज़्यादा रख सकते हैं। तो इसको भी हमने कर लिया और यहाँ से आधा आधा इंच का मैं निशान लगाऊंगी। तो दोनों साइड से मिलकर हमारा एक इंच हो जाएगा। तो आधा आधा इंच का निशान लगाकर इसको हम मिला लेंगे, एक स्ट्रेट लाइन खींच लेंगे इस तरह से। तो इन लाइंस को मिला लेने के बाद जो हमने जो ट्रायंगुलर शेप में जो ऊपर से जो लाइन मिलाया था, इस लाइन से हम दोबारा वापस मिला लेंगे जो हमने आधा इंच का गैप लिया था। तो ये हो गया है। और अब हम इसकी कटिंग कर लेंगे बिल्कुल इसी लाइन पे इसी तरह से। तो ये हमारे फ्रंट पार्ट की इसी तरीके से कटिंग होनी थी, तो इसकी हम कटिंग कर लेंगे। एंड गाइज़ उम्मीद है कि आपको यहाँ तक वीडियो समझ में आई होगी मैं क्या बताने की कोशिश कर रही हूँ। बिल्कुल ऐसे ही मेज़रमेंट आपको रखना है और जितना आप अपने अकॉर्डिंग कमियाँ ज़्यादा इसमें कर सकते हैं, बाकी तरीका यही सेम रहेगा। तो ये हो गया है हमारा। तो ये खोलने पे कुछ ऐसा दिख रहा है। तो अब और इनके बीच की जो दूरी आप देख सकते हैं एक इंच के करीब है, क्योंकि हमने आधा आधा इंच का गैप रखा था तो खोलने पे जो टोटल गैप आ गया वो एक इंच का आ गया है। तो हमने फ्रंट वाला साइड इस तरह से रख लिया और सीधा वाला पार्ट ऊपर की साइड रखा है और बैक वाले पार्ट का भी अब हमें ऐसे ही करना है। और इसका जो फ्रंट वाला साइड है उसको अंदर की साइड हमें रखना है और इस तरह से इन दोनों के शोल्डर को आपस में रखते हुए सिल लेना है। तो चलिए पहले इसके शोल्डर को हम जॉइन कर लेते हैं। तो गाइस जैसा कि आप देख सकते हैं इसमें ये वाला हमारा फ्रंट पार्ट है और इसके नीचे वाला इसका बैक पार्ट है और दोनों सीधे वाले पार्ट को मैंने अंदर की साइड रखा हुआ है। और अब हम इसे शोल्डर को इस तरह से रखते हुए सिल लेंगे। और बैक वाले पार्ट में जो है हमने कोई neck design नहीं काटा है, बिल्कुल वैसे ही स्ट्रेट है जो कटिंग के समय था, बिल्कुल वैसे ही हमने जो कटिंग करी है वो फ्रंट वाले में करी है, बैक वाले में हमने कुछ नहीं करा है।
बस इस तरह से हमें शोल्डर को किनारी मिलाते हुए सिल लेना है। अब इसके कंप्लीट हो जाने के बाद अब हमें इसे किनारे पर इस वाले पार्ट में यहाँ पर इस तरह से तिरछा कट लगा लेना है, दोनों साइड आधा आधा इंच का। तो मैंने लगा लिया है। अब इसके बाद हमें इसकी पट्टी कटिंग करनी है। तो पट्टी कटिंग करने के लिए इस तरह से मैंने तिरछा कपड़ा ले लिया है और जो इसकी जो टोटल लेंथ है वो सैंतीस इंच है और जो चौड़ाई मैंने ली है ये ढाई इंच लिया हुआ है, क्योंकि आधा आधा इंच हमने दोनों साइड से इसको कट करा हुआ है तो वो भी आधा आधा इंच जुड़ जाएगा। तो हमें कम से कम ढाई इंच के करीब लेना होगा। एंड गाइस जो मैंने सैंतीस इंच लंबी जो पट्टी काटी है वो रिकॉर्ड नहीं हो पाया, मिस हो गया था, तो मैं इसको दोबारा से मैं आपको दिखा दे रही हूँ। इसको हमें इस तरह से रखना है इंची टेप यहाँ पर और पूरे में घुमाते हुए हमें नाप लेना है कि कितनी इसकी लंबाई है। तो इस तरह से मैं रखते हुए पूरे को नाप लूँगी घुमाते हुए इस तरह से। तो ये टोटल जो इसकी जो लंबाई आई है पैंतीस इंच आई है, तो मैंने सैंतीस इंच रखा है, दो इंच लंबा एक्स्ट्रा रखा है। तो इसी तरीके से आप दो से तीन इंच एक्स्ट्रा रखकर उसको टोटल लेंथ ले सकते हैं, क्योंकि ज़्यादा हो जाएगा तो कोई दिक्कत नहीं, अगर कम हो जाएगा तो बाद में फिर दिक्कत हो जाती है। तो इसी तरीके से मैंने सैंतीस इंच लंबा पूरा कटिंग कर लिया है और ढाई इंच इसकी जो पट्टी की चौड़ाई है। तो इस तरह से इसे हम कंप्लीट कर लेंगे और उसके बाद तो अब हम इसको इस तरह से फोल्ड करते हुए सिलाई कर लेंगे। सीधा वाला साइड अंदर की साइड है, तो इस तरह से मैं इसे कंप्लीट कर लूँगी। और सिल लेने के बाद इसको हम सीधा कर लेंगे और सीधा कर लेने के बाद इसको अच्छे से हम आयरन कर लेंगे। तो मैंने इसको सीधा कर लिया है और आयरन भी अच्छे से कर लिया है। अब आप अपने मर्ज़ी से कोई लेस लेकर इसके किनारे में अटैच कर सकते हैं। तो मैंने वाइट कलर का पतला लेस लिया हुआ है। किसी भी किनारे पे आप लेस को अटैच कर दें। तो मैं इस किनारे पर इसको अच्छे से इस तरह से रखते हुए अटैच कर दूंगी। ये बनने पे काफ़ी खूबसूरत लगेगा, सिंपल और सुंदर लगेगा। तो जब आप इस पट्टी पे लेस को अटैच कर ले उसके बाद सूट को सीधा कर ले, क्योंकि हमें सूट को पहले सीधा करना है, उसके बाद वहीं पर हमें पट्टी को अटैच करना है। तो मैंने सूट को जैसा कि आप देख सकते हैं सीधा कर लिया है। सीधे वाले पार्ट में पट्टी को इस तरह से बिल्कुल रखते हुए आधा इंच की सिलाई पर हमें इसको बिल्कुल आधे इंच के गैप पे दबाव लेते हुए इस तरह से मैं पूरे में घुमाते हुए सिलाई कर दूँगी। तो इसकी सिलाई इस तरह से हम आधे इंच की दबाव पे लेते हुए सिल लेंगे। और जैसा कि आप देख सकते हैं शोल्डर का किनारा है, तो इजीली इस तरह से घुमाते हुए इसे हम सिलकर पूरा कंप्लीट कर लेंगे।
तो हमने सूट के सीधे वाले साइड से इस पट्टी को जॉइन करा था, जैसा कि आप देख सकते हैं। अब हमें सूट को उल्टा कर लेना है और उल्टे वाले साइड में मैंने उल्टा कर लिया है सूट को और इन दोनों पट्टियों को इस तरह से यहाँ से सिल देना है। बिल्कुल इसको हम सिल लेंगे और जो एक्स्ट्रा फैब्रिक होगा उसको हम कट करके अलग कर लेंगे। उसके बाद जो यहाँ पर हमने तिरछी जो कट करा था और ये वाला जो कपड़ा बचा हुआ है यहाँ पर, क्योंकि हमने उसके किनारे वाले साइड के तो हमने सिल दिए बट नीचे वाले साइड का बचा हुआ है, तो इसको हमें इस पट्टी के साथ ऐसे जोड़ देना है। जो हमने ऊपर जो दोनों पट्टियों को आपस में जोड़ा था उन्हीं के साथ इसे जोड़ देना है, बिल्कुल एज इट इज़ ऐसे। तो ये हमारा सीधा वाला पार्ट जैसा कि आप देख सकते हैं रेडी हो गया है। तो इसके किनारे किनारे अब हमें इस तरह से आधा इंच के मार्जिन पे एकदम इस तरह से सिलाई कर लेना है यहाँ पर। तो चलिए इसको भी सिल लेते हैं। उम्मीद है गाइज़ कि आपको यहाँ तक वीडियो समझ में आई होगी क्या मैंने बताने की कोशिश करी है आपको। पहले हमें सूट को सीधा कर लेना था, सीधे वाले साइड से ही हमने पट्टी को रखकर सिला था और फिर हमने सूट को उल्टा करके जो सूट पट्टी का जो किनारी थी नीचे वाली साइड की, उन दोनों को आपस में मिलाकर हमने जोड़ लिया था और उसके बाद जो नीचे जो उसका फैब्रिक था उसको भी हमने सिल लिया था। और अब हम जैसा कि आप देख सकते हैं इसके ऊपर से आधा इंच का गैप देते हुए सिलाई कर रहे हैं। बस इतना ही था इस neck design में। इसको बनाना बहुत ही आसान है और काफ़ी सुंदर लगता है बनने में। और जैसा कि आप देख सकते हैं ये रेडी हो गया है बिल्कुल। इसको हम अच्छे से प्रेस कर लेंगे। और मैंने इसके नीचे जो गले के डिज़ाइन में टसल्स भी लगा दिए हैं और मैं आपको इसका फाइनल लुक दिखाती हूँ क्या है। एंड गाइस जैसा कि आप देख सकते हैं बिल्कुल ये इस तरह से रेडी हो गया है। इसमें मैंने टसल्स नहीं लगाए हुए थे, तो नीचे जो मैंने इमेज डाला है उसमें देख सकते हैं आप मेहरून कलर का मैंने इसमें टसल्स भी लगा दिए हैं। तो आपको ये वीडियो कैसी लगी, ये neck design कैसा लगा आपको नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिएगा जितना ज़्यादा हो सके। और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। और आज की वीडियो में बस इतना ही। Till then thank you so much, bye bye.